हे दोस्तों, चैनल पे पहली बार आए हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, company wise multiple WhatsApp groups मिलेंगे जहां पर आप आपके interview related, exam related discuss कर सकते हो। ग्रुप फुल होने से पहले ज्वाइन हो जाओ। ओके, तो दोस्तों जो भी मेजर जॉब अपडेट्स होती है वही मैं यूट्यूब पे लाता हूँ, जो भी माइनर जॉब अपडेट्स होते हैं सारे मैं टेलीग्राम ग्रुप पे पोस्ट करता रहता हूँ। सो जल्दी से जाके टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन होना मत भूलना। ओके, तो दोस्तों चलिए आज के एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी लाया हूँ मैं आपके लिए IEEE की तरफ से। दोस्तों यहाँ पर समर इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो जान लेते हैं आखिर IEEE है क्या। तो दोस्तों एक ऐसा largest international technical professional organisation है। दोस्तों मुझे ये बताते हुए प्राउड फील हो रहा है कि मैं भी दोस्तों ये IEEE का मेंबर ही हूँ। मैंने भी दोस्तों इस ऑर्गेनाइजेशन को एक साल तक as a computer society chair करके मेरे college through and north Karnataka sub section में एज अ वेब मास्टर करके मैंने इसको सर्व किया है। एंड दोस्तों बहुत अच्छा ऑर्गेनाइजेशन है, यहाँ पर आपको स्टिपेंड भी मिलेगा। बस दोस्तों आपको क्या करना है पता है दोस्तों, आपने आपके फाइनल ईयर में प्रोजेक्ट्स बनाते हो पता है, वहाँ पर आपने यूनिट टेस्टिंग की होगी, अदरवाइज क्लाइंट के जो भी है डेटा को एनालाइज करके, क्लाइंट का डेटा नहीं एनालाइज करते आप as a final year project में, तो आप क्या करते हो प्रोजेक्ट का डेटा एनालाइज करके डेटा फ्लो डायग्राम्स बनाते हो ना, वैसे ही सेम काम यहाँ पर करना है। बस दोस्तों आपको बेसिक सा नॉलेज होना चाहिए यूज केस डायग्राम्स का, एंड दोस्तों यहाँ पर नॉलेज होना चाहिए सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल का, तो यहाँ पर आपका सिलेक्शन पक्का है। तो Apply Link के लिए दोस्तों आपको वीडियो को कंप्लीट देखना होगा, मैं कहाँ से जाके कहाँ कहीं से अप्लाई करना है सब कुछ मैं बताने वाला हूँ। ओके, तो चलिए दोस्तों स्टेप बाय स्टेप स्टार्ट करते हैं। 2022 एंड 2023 बैच वाले अप्लाई कर सकते हैं। उसके साथ साथ मैं आपको बताऊं तो दोस्तों यहाँ पर ये जो भी अपॉर्चुनिटी है मिस मत करना, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। किसके लिए है? B C A, B S C and B E BTech वालों के लिए है। दोस्तों एम सी ए वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, भूलना मत कि मैंने यहाँ पर एम सी ए मेंशन नहीं किया तो एम सी ए वाले अप्लाई नहीं कर सकते, ऐसा कुछ भी नहीं है। सो अप्लाई कीजिए। ओके तो दोस्तों Apply Link में वीडियो के बीच में कभी भी बता सकता हूँ, तो वीडियो को स्किप मत करना। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आपके स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हो IEEE summer intern recruitment 2023, यहाँ पर B E B Tech B S C B C A वाले ईजिली अप्लाई कर सकते हैं, एम सी ए वाले भी अप्लाई कर सकते हैं जो 2022 एंड 2023 पास आउट वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को स्किप नहीं करना है। मैं आपको बता रहा हूँ सैलरी दोस्तों IEEE ने कोई भी मेंशन नहीं किया है। जॉब लोकेशन बेंगलोर होने वाला है। उसके साथ साथ दोस्तों मैं एक्सपीरियंस की बात करूँ तो कोई भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है, फ्रेशर्स वाले अप्लाई कर सकते हैं। जॉब रोल दोस्तों इन्होंने बस technology as a summer intern करके मेंशन किया है उनके ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो दोस्तों जॉब डिस्क्रिप्शन मैंने आपको ऑलरेडी एक रिलेटिव एग्जांपल लेके बता दिया है कि आपका प्रोजेक्ट के फाइनल ईयर प्रोजेक्ट में कैसे करते हो वैसे ही सेम टू सेम यहाँ पर करना है। ये देखिए जैसे कि मैं आपको बताऊँ तो the internship opportunity provides a valuable learning and experience for the intern. The intern has the opportunity to learn various phases of the project. The intern can share their perspective to end users as a team members. ये दोस्तों ये सिक्स पैरामीटर से आप पढ़ लीजिए। उसके साथ साथ यहाँ पर ये जो भी specific activities that intern is involve to do, जो भी थिंग्स है ये सारी पढ़ लीजिए यार, ये मेन इंपॉर्टेंट है। एंड अदर्स में देखिए दोस्तों, understand the various software development life cycle models, understand the various environments involve in any software project, understand how different teams collaboratively work to make a production release seamless.
Prepare a project plan, develop a plan, test a plan, test execution report, deployment plan etcetera and the conduct reviews at the each stage of the project. इसके लिए अगर आप रेज्यूमे मॉडिफाई कर रहे हो तो आपके रेज्यूमे में टेस्टिंग डालिए। आपके रेज्यूमे में दोस्तों क्या कीजिए, सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के जो भी थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स आते हैं वो डालिए। उसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है पता है, आपके रेज्यूमे को A T S based resume बनाना है, जो बोलते हैं एप्लीकेशन ट्रैकिंग सिस्टम वाला, जो आपका रेज्यूमे बनाएंगे हम only for one forty nine rupees में। उसकी भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों आप यहाँ से डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों अप्लाई अप्लाई करने के लिए कहाँ जाए, मेन तो आपको अप्लाई करने के लिए गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, क्लासिक जॉब्स डॉट इन करके विदाउट स्पेस टाइप करना है। Okay, classic jobs dot in without space type करोगे तो ही दोस्तों ये वर्क करेगा, अदरवाइज दोस्तों आपको ये नहीं मिलेगा। तो इतना टाइप करने के बाद ये जो भी फर्स्ट वेबसाइट मिलेगी यहाँ पर जाना है। फर्स्ट वेबसाइट में यहाँ पर देख सकते हो IEEE summer intern recruitment. अगर यहाँ पर नहीं है तो डायरेक्टली यहाँ पर internship का सेक्शन है, यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर सारे आपको internship की अपॉर्चुनिटीज़ देखने के लिए मिलेंगे। अभी तो यहाँ पर IEEE summer intern की अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पर आके तो डायरेक्टली आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे जाके आपको डायरेक्टली लिंक नहीं मिलेगी, कुछ ऐसा प्रोसीजर आपको फॉलो करना पड़ेगा एंड यहाँ से अप्लाई करना है। यहाँ से दोस्तों ये IEEE के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाओगे। यहाँ से क्या करना है, अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है। अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करने के बाद लॉगिन करके ईजिली आप अप्लाई कर सकते हो। ओके, बस दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब के लिए क्या जय हिंद, वंदे मातरम। कोई भी डाउट है तो कमेंट करना मत भूलना, मैं हंड्रेड परसेंट आपका कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा। ओके।